नमस्कार। कल रात को एक बहुत ही शॉकिंग न्यूज़ हमने सुनी कि संदीप नाहर, जो कि एम एस धोनी में सुशांत सिंह राजपूत के दोस्त बने थे और एम एस धोनी के दोस्त की भूमिका उन्होंने निभाई थी, जो सरदार जी बने थे, वो संदीप नाहर जिन्होंने केसरी में भी एक अहम भूमिका निभाई थी, वो संदीप नाहर अब हमारे बीच नहीं रहे। और इसकी वजह घर का कलेश। उन्होंने एक वीडियो बनाई थी जो मैंने शेयर करी है, जो आप देख सकते हो I card में जाकर। उस वीडियो में उन्होंने सारी बातें बोली थी कि कैसे उनके घर में कलेश चलता था उनकी बीवी को लेकर, और वो काफ़ी परेशान रहते थे। उन्होंने बार बार चीज़ों को ठीक करने की कोशिश करी, लेकिन फिर भी वो चीज़ें ठीक नहीं कर पाए। उन्होंने बताया कि दो साल हुए थे उनको शादी को, और उन दो साल में वो बिल्कुल भी खुश नहीं थे। वो ख़ुद को एक ट्रॉमे में रख कर जीते थे because घर का कलेश। उन्होंने एक बहुत ही इमोशनल लेटर लिखा था मरने से पहले। उन्होंने लिखा था कि वो जिम ट्रेनर भी रहे हैं, एक बाउंसर भी रहे हैं, एक डबिंग आर्टिस्ट भी रहे हैं और एक एक्टर भी रहे हैं। इन सब के बावजूद उन्होंने कभी भी आत्महत्या का ख्याल अपने दिमाग में नहीं आने दिया। लेकिन जो घर का कलेश होता है, चैं चैं पै पै, रोज़ रोज़ की बातें, धमकियाँ, ये सब चीज़ें जो हुई उनकी लाइफ में, उसको वो झेल नहीं पाए। उन्होंने बॉलीवुड के भी काफ़ी सारे राज उजागर करे। वो लिखते हैं कि मायानगरी बॉलीवुड में भी बहुत पॉलिटिक्स है, आपको बस उम्मीद देकर आपका वक्त खा जाते हैं और बाद में प्रोजेक्ट से रिप्लेस कर देते हैं। वो भी सब कुछ होने के बाद, एग्रीमेंट होने के बाद। यहाँ लोग भी बहुत प्रैक्टिकल हैं, नो इमोशंस, बस दिखावे की झूठी लाइफ में जीते हैं। वो वक्त ही अच्छा था जब कच्चे घर होते थे, लोगों में प्यार होता था, सब अपने लगते थे। आज कल तो सब हो अपने होकर भी पराये लगते हैं। भीड़ में अकेला जीना भी एक कला है। कलयुग का दौर है, गलत करने वाले राजा हैं, खुश हैं। ईमानदार से अच्छा बिहेवियर करने से यहाँ लोग आपको छोटा समझते हैं, एटीट्यूड रखने वालों को सल्यूट करते हैं। उन्होंने ये सारी बातें बोली कि कैसे बॉलीवुड में पॉलिटिक्स होती हैं, कैसे आपको काम देकर आपको ऑन the spot project से रिप्लेस कर दिया जाता है। किसी के अंदर कोई इमोशंस नहीं होते, सब दिखावे की झूठी लाइफ जीते हैं। जो आप ये लाइफ देखते हो सोशल मीडिया की, जिसमें सब लोग खुश नजर आते हैं कि हम ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, बट असलियत में वो लाइफ सिर्फ फेक होती है। आपको दिखावे की ज़िंदगी दिखाने पर वो लोग मजबूर करते हैं। उन्होंने बहुत सारी बातें लिखी थी, उनका बहुत बड़ा लेटर था, वो मैं आपको पूरा पढ़ के सुना नहीं सकता, लेकिन उन्होंने ये बात बोली कि वो घर के कलेश से बहुत परेशान थे और उनके पास काम भी था, घर के कलेश की वजह से ही वो काम पे फोकस नहीं कर पा रहे थे और रोज़ रोज़ के तानों से, धमकियों से और कलेश से वो परेशान हो चुके थे, इसलिए वो इतना बड़ा कदम ले बैठे। बॉलीवुड में पॉलिटिक्स और फेवरेटिज्म, नेपोटिज्म ये बहुत पुराना है। आपको याद होगा कि सुशांत सिंह राजपूत से भी कई फिल्में छीनी गई थी, कई बार उनको आउटसाइडर बोल के हटा दिया गया था, बाहर निकाल दिया गया था। उसके बावजूद भी वो लड़ते रहते थे और अपना काम अपने दम पर, अपनी एक्टिंग के बलबूते पर, अपनी मेहनत के बलबूते पर लेते रहते थे और अपनी पिक्चरों को हिट करवाते रहते थे।
बॉलीवुड में नेपोटिज्म, फेवरेटिज्म ये तो होता ही आया है। कैसे अपनों को ही सिर्फ आगे लिया जाता है, जो लोग हाँ में हाँ मिलाते हैं, जो लोग कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते हैं, जो लोग नेपो किड्स होते हैं उनको काम बड़ी आसानी से मिल जाता है, लेकिन जो आउटसाइडर होता है उसको काम कभी मिलता नहीं है। ये सारी बातें आपको पता है। और अब संदीप नाहर ने अपने लेटर में ये बात लिखी कि बॉलीवुड में कैसे चीज़ें होती हैं, आपको काम देकर कैसे आपसे काम छीन लिया जाता है और लोगों के अंदर कोई इमोशंस नहीं होते हैं। संदीप नाहर के साथ जो भी कुछ हुआ वो बहुत दुखद है और हम भगवान से प्रार्थना करते हैं कि संदीप नाहर की आत्मा को शांति मिले और वो जहाँ भी रहे खुश रहे। तब तक के लिए धन्यवाद।